हेलो गाइज शुरू की जे ट्रेडिंग जर्णी हमारे साथ हमारे अंडर ओपन करे डिमेट एंड ट्रेडिंग अकाउंट और आपको मिलेगी हमारे इंट्राडे प्रीमियम चैनल्स की फ्री मेंबर्शिप और हमारे टेकनिकल एनलिसिस को जॉइन करने के लिए एक स्पेशल दिसकाउंट भी उसके लिए आपको करना क्या इन चारों में से कोई एकड्रेडिंग YouTuber अगर आपको ऊपन काना है तो आपको जेस्ट यहां से क्किलिक योपन होगा यहां पर आपको को स्ब्राट के बादपर के ओपर काल करने ता कि हमारे अत्क अम्तकेौन का कौन कर सके द हमारे फ्री टेलीग्राम चैनल को जॉइन कर सकते हैं उसके लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई लिंक के ऊपर क्लिक करें अलो फ्रेंड्स वेलकम वंस अगें तो निफ्टी आंड बैंक निफ्टी आनलीजिस प्रॉम ट्रेडिंग्वाग डॉटिंग आज काफी वोलटाइल डे रहा निफ्टी काफी अप अंड डाउन मुव दिखा रहा था सबसे पहले कल के अनलीजिस का क्विकली रिवीव कर दे कल का वीडियो अगर आपको देखना है तो उपर या आए बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी तो आज फाइम मिनिट का चार्ट कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा था कल के प्लान के अगरें हमारा ब्रेकाउट लेवल 15,339 और ब्रेकडाउन लेवल 15,270 तो जैसे कि आप देख पा रहे है निफ्टी इंडेक्स गैप अप ओपन हुआ था और यहां से जब निफ्टी टूवर्ट साउट की तिरफ आने लगा तो डिसेंडिंग बॉटम्स बन साउट की तरफ आया ब्रेकडाउन लेवल ब्रेक होने के बाद एक्जैक्ट 15,253 का फर्स टारगेट अची हुआ बाउंस बैक किया और दुबारा जब यह टूवर्ट साउट की तरफ आया तो अल्मोस सेकेंड टारगेट भी यहां पर अची हुआ एक्जैक्ट इसी लेव चाad पर विडियो्र का बड़ पर्स अपत्न रित अब페ट गनले बन सकता है तो सबसे पहले बैंक निफ्ट्ी का इंटराबे लेवल क्या हो सकते हैं कल के लिए उसको अइदेंटिफाइ करेंगे फिर कर चार्ट पर चल्क है यह बैंक नेफटी का अर्ली चाड आर्ली चार् तो अभी यहां पर इसने 20MA का सपोर्ट टेस्ट किया है तो कल अगर 20MA को ब्रेक करता है यानि 36,750 के नीचे चला जाता है तो ही इंट्राडे के लिए हम यहां पर शॉट पोजिशन बना सकते हैं और तभी हमारा फॉर्स टार्गेट होगा अराउंड 36,649 यह हमारा फॉर्स टार्गेट होगा और सेकेंड टार्गेट होगा 36,526 और अगर उपर की तरफ चलता है निफ्टी बैंक निफ्टी इंडेक्स तो आज का जो हाइस्ट क्लोजिंग था आरली चार्ट में यानि आराउंड 37,315 के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो यह इंट्राडे के लिए हम यहां पर बाल पोजिशन बना सकते हैं और तभी हमारा फॉर्स टार्गेट होगा 37,408 यह हमारा फॉर्स टार्गेट होगा और सेकेंड टार्गेट होगा 37,516 यह हमारा सेकेंड टार्गेट होगा यह bank nifty के लिए intraday levels कल के लिए चल दे निफ्टी के early chart पर early chart को भी देखे तो यहाँ पर एक दो candles बने जिसका low almost same है tweezer candles ही से कहते हैं तो इन candles के नीछे अगर sustain करता है कल 15,241 को break करता है तो यह intraday के लिए हम यहाँ पर short position मना सकते हैं आप देख सकते हैं कुछ जिनों पहले यहाँ पर exact nifty ने resistance पेस किया था तो अभी यह support का का काम कर रहा है जो past में resistance का का काम करता है वो future में जाके support का का काम कर रहा है तो यह support अगर break होता है तो यह intraday के लिए हम कल short position मना सकते हैं और तभी हमारा first target होगा around 15,222 ही हमारा first target होगा और second target होगा around 15,197 ही हमारा second target होगा और अगर towards nifty north की तरफ फिर से बढ़ता है तो आज का जो highest closing level है आरली chart में 15,397 के ऊपर अगर sustain करता है तो यह intraday के लिए by position मना सकते हैं और तभी हमारा first target होगा 15,416 ही हमारा first target होगा और second target होगा around 15,437 ही हमारा second target होगा तो यह है कल के लिए bank nifty और nifty के intraday levels video अच्छा लगाओ तो like, share, comment जरूर करें और subscribe करना लागे ले so thank you very much and happy trading